दोस्तों 573 रन्स और चार अर्धशतक के साथ रियान पराग ने 2024 की ipl में अपना अभियान खत्म किया है। लेकिन दोस्तों क्वालिफायर टू में आरसीबी के सामने रियान पराग के पास एक बहुत बड़ा मौका था अपने आप को फिर से साबित करने के लिए। हालांकि एक मैच में खराब बल्लेबाजी करने से कोई खिलाड़ी खराब खिलाड़ी नहीं बन जाता। ये मैं भी मानता हूं कि एक मैच खराब खेलने से वो खराब खिलाड़ी नहीं बनेंगे, लेकिन उनके पास बहुत बड़ा मौका था, वो अच्छा खेल सकते थे। अगर अच्छा खेलते तो उनका बहुत बड़ा नाम होता, वो एक हीरो बन जाता। लेकिन मैच की समाप्ति के बाद जिस तरह से फूट फूट के रियान पराग रो रहा था, मेरा तो दिल ही टूट गया। लेकिन दोस्तों इस मैच में राजस्थान रॉयल्स को जरूरत थी रियान पराग की। मतलब हर मैच में रियान पराग ने राजस्थान रॉयल्स के लिए रन जरूर बनाए, लेकिन इस मैच में काफी जरूरत थी, लेकिन रन नहीं बना पाए रियान पराग। हालांकि रियान पराग अगर थोड़ा सा धैर्य से बल्लेबाजी करता, क्योंकि ध्रुव जुरेल शानदार बल्लेबाजी कर रहा था, दोनों एक पार्टनरशिप कर सकता था और अपनी टीम को जीता भी सकता था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। लेकिन ये मैच जो था ये राजस्थान की चरणों में था, ये मैच जो था ये राजस्थान का था, लेकिन राजस्थान की बल्लेबाजों ने कुछ नहीं कर पाया। हालांकि राजस्थान की गेंदबाजों ने शानदार गेंदबाजी की, लेकिन बल्लेबाजों ने गेंदबाजी की सारे मेहनत पर पानी फेर दिए। चाहे आप संदीप शर्मा के बारे में कहो, चाहे आवेश खान के बारे में कहो, या फिर ट्रेंट बोल्ट के बारे में कहो, इन सभी ने शानदार गेंदबाजी करके सनराइज हैदराबाद को एक छोटी सी स्कोर में रोक लिया था, लेकिन राजस्थान रॉयल्स की बल्लेबाजों ने निराश किया। जायसवाल और ध्रुव जुरेल के अलावा किसी भी बल्लेबाज नहीं चले। ध्रुव जुरेल और रियान पराग के बीच जो पार्टनरशिप बिल्ड हो रहे थे, इस पार्टनरशिप की काफी जरूरत थी राजस्थान रॉयल्स की, लेकिन रियान पराग ने अपना धैर्य खोए और अपना विकेट भी गंवाया, जिसकी वजह से राजस्थान ये मैच हार गया। आशा भी यही किया जा रहा था कि ये दोनों बल्लेबाज स्पिनरों को शानदार तरीके से खेल के टीम को आगे ले जाएगा और राजस्थान रॉयल्स फाइनल खेलेगा। रियान पराग ने ऑरेंज कैप की रेस में तीसरा नंबर पर ipl खत्म किया। आने वाला समय में रियान पराग एक बहुत बड़ा सुपरस्टार के रूप में हमें दिखाई देगी, बल्कि मुझे तो लगता है कि रियान पराग ऑलरेडी एक बहुत बड़ा सुपरस्टार बन गए हैं। मुझे रियान पराग से उम्मीदें बहुत थी और राजस्थान रॉयल्स की फैंस को भी काफी उम्मीद थी रियान पराग से, लेकिन उस उम्मीद पर रियान पराग खरे उतर नहीं पाए। और इस सीजन में रियान पराग ने जैसे बल्लेबाजी भी किया था, इससे उम्मीद और भी बढ़ गया था। रियान पराग 2024 की ipl में राजस्थान रॉयल्स के लिए हर मैच में एक शानदार बल्लेबाज के रूप में उभरे और हर मैच में रन बनाए राजस्थान रॉयल्स के लिए। इसलिए ये उम्मीद किया जा रहा था कि क्वालिफायर टू में भी रियान पराग शानदार बल्लेबाजी करेंगे और राजस्थान रॉयल्स को जिताएंगे, लेकिन राजस्थान रॉयल्स हार गए। 2024 के ipl में यह देखा गया कि राजस्थान रॉयल्स हर मैच में मुश्किल की स्थिति से गुजरी है और रियान पराग ने हर मैच में राजस्थान रॉयल्स को मुश्किल से निकाला है। इसलिए उम्मीद बढ़ गया था कि क्वालिफायर में रियान पराग शानदार खेलेंगे।
रियान पराग ने राजस्थान रॉयल्स को मैच जिताया है, चाहे कितना भी मुश्किल परिस्थिति हो। रियान पराग स्पिनरों को अच्छा खेलते हैं, तेज गति की गेंदबाजों को भी अच्छा खेलते हैं। मुझे तो रियान पराग की दिल्ली के खिलाफ वो बल्लेबाजी अभी भी याद है जिनमें रियान पराग ने साउथ अफ्रीका की तेज गेंदबाज नोरकिया को एक ही ओवर में तीन चौके और दो छक्के लगाए थे। रियान पराग 2024 की ipl में 33 सिक्सेस लगाए हैं और सिक्स के मामले में रियान पराग इस ipl में तीसरी नंबर पर है। रियान पराग ने राजस्थान रॉयल्स के लिए सबसे ज्यादा सिक्सेस लगाए हैं। रियान पराग ने राजस्थान रॉयल्स के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए हैं। आशा और उम्मीद ये किया जाता है कि जल्दी ही रियान पराग को हम इंडियन जर्सी में देखेंगे। लेकिन ओवरऑल 2024 की ipl रियान पराग के लिए बहुत ही शानदार रहा और ये ipl रियान पराग की करियर ही बदल देगा। लेकिन रियान पराग का एक मैच में खराब बल्लेबाजी दिल को चोट पहुंचाई। वैसे अगर पूरे सीजन को देखेंगे तो रियान पराग ने शानदार बल्लेबाजी की, लेकिन ओवरऑल जो भी हो रियान पराग उभरता हुआ सितारा है, भारत का भविष्य है, आसाम का गर्व है। हम रियान पराग से उम्मीद ये करते हैं कि आगे जाके भारत के लिए खेलेगा और रियान पराग वो पहला बल्लेबाज होगा, वो पहला क्रिकेटर होगा जो आसाम की ओर से भारत के लिए खेलेगा। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।